दोस्तों भारत देश में लोकतांत्रिक राजा यानी प्रधानमंत्री स्री नरेंदर मोदी बहुती लोकप्रियनेता है। फिर चाहे वो देश हो या विदेश हो जहां भी जाते हैं उन्हें देखने वालों की असंग की भीड उमड परती है। ऐसे में देश में तो इनकी सुरक्षा की जिम्मेदारी हमारे देश की आर्मी और SPG यानी Special Protection Group पर होती है। लेकिन जब इवे देश के दोरे पर जाते हैं तो आखिर इनकी सुरक्षा कैसे और कौन करता होगा। इसके अलावा PM मोदी कैसा खाना खाना पसंद करते हैं और प्रते दिन उनके खाने पर कितना खर्च होता है। और प्रधानमंतरी को किस तरह की घड़ी पहनना पसंद है। उनकी ऐसी कई खास बाते हैं जो हम आज आपको अपने इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो देर ना करते हुए चलिए सुरू करते हैं आज किस दिल्चस्प वीडियो। दोस्तों आज की समय में प्रधानमंतरी नरेंदर मोदी ही देश में इकलोते ऐसे व्यक्ती हैं जिने SPG की सुरक्षा मिली हुई है। हालंकि पहले पूरू प्रधानमंतरियों और उनके करीबियों को भी SPG सुरक्षा मिलती थी। SPG की सुरक्षा ववस्ता को देश में सबसे ज़्यादा चाक चोबंद माना जाता है। लेकिन इसमें कितने जवान होते हैं इनकी संख्या इनिस्चित नहीं होती। खतरे की आसंका को देखते हुए ये संख्या उपर नीचे होती है। SPG कमांडों की सुरक्षा चार इस्तर की होती है। पहले स्तर में SPG की टीम के पास सुरक्षा का जिम्मा होता है। SPG के 24 कमांडों प्रधानमंतरि की सुरक्षा में हर वक्त तैनात रहते हैं। इन कमांडोज के पास FNF 2000, असोल्ट राइफल, सेमी आटोमेटिक पिस्टिल और दूसरे अत्यादूनिक हतियार भी होते हैं। परदानमंत्री अपनी बुलिट पुरूफ कार में सवार रहते हैं। और उनके काफिले में दो आर्मड गाडियां भी चलती हैं। और नो हाई प्रोफाइल गाडियों के अलावा एक एम्बूलेंस भी साथ चलती है। पी-एम के काफिले में हमेशा एक डमी कार भी चलती है। ताकि किस भी तरह के अटैक के समय में दूस्मनों को चक्मा देकर प्रदानमंत्री को वहां से निकाला जा सकी। और इस काफिले में करीब सो जवान सामिल होते हैं। देश के प्रदानमंत्री होने के नाते उन्हें अकसर दूसरे देशों का भी दोरा करना पड़ता है। और प्रदानमंत्री जब भी किसी दूसरे देश जाते हैं तो वहां उनकी सुरक्षा यहां से चार से पांच गुनाज ज्यादा हो जाती है। और देखने में तो केवल ऐसा ही लगता है कि पी एम एक जहाज पर बैठे है और वो जहाज आकास में उड़ान भर कर चला गया। लेकिन वास्ताव में पी एम मोदी की सुरक्षा के मद्दे नजर उनके साथ और भी कई हवाई जहाज उड़ान भरते हैं। जैसे इस बात का पता चलता है कि पी एम मोदी विदेशी दोर उपर जाने वाले हैं तो उनके जाने की तारिक से लगबग 8-10 दिन पहले ही एरपोर्ट की सुरक्षा वश्ता और भी ज़दा बढ़ा दी जाती है। इसके अलावा जब भी पी एम मोदी का जहाज उड़ान भरने वाला होता है तो उसके एक घंटे पहले ही उस पूरे एरिया को नो फ्लाइंग जोन घोसित कर दिया जाता है। असलियत में मर्सडीज मेबैक 765-0 है और इस कार की की मतलग बग 12 करोड रुपए है। पीम मोदी की बढ़ती लोग प्रियता और साथी साथ उनके बढ़ते दुस्मनों को देखते हुए सुरक्षा के मद्दे नजर SPG ने उनके लिए एक कार मंगवाई है। इस कार के कैब इस कार में स्पेसल रन फ्लैट टायर भी लगे होते हैं जिनकी वज़़े से जरुत पढ़ने पर ये गाड़ी पत्रेले रास्तों पर भी काफी तेज स्पीड में भाग सकती है। बांकि इस कार की टोप स्पीड 160 किलोमेटर प्रती घंटे है। मर्सडीज मेबैक 765-0 के फ जहास गाडियों को भी उनके साथ जा रहे हवाई जहाजों पर लोड कर दिया जाता है। और इन गाडियों में एक गाड़ी ऐसी भी होती है जिसमें इंटरनेट जैमर लगा होता है। इस गाड़ी में ऐसे इंस्ट्यूमेंट भी लगे होते हैं जो 100-200 मिंटर की रेंज मे इस भी विस्पोटक पदार्थ के होने का संकेत दे देते हैं और किसी भी तरह के टाइम बंब को डिफ्यूज भी कर देते हैं। साथी पी एम मोदी जिस हवाई जहाज पर यातरा कर रही होते हैं उनके साथ साथ एनस्टी कमांडोज भी उस जहाज में मौजूद रहते हैं अब वैसे तो बाहर से देखने में ये जहाज भी एक सामाने जहाज की तरह ही दिखाई देता है। लेकिन अंदर से ये जहाज किसी लगजरी होटल के बराबर है। परदान मंतरी के इस हवाई जहाज के अंदर बाथरूम किचन के अलावे एक शांदार बेडरूम भी होता है। सुख स्वीध्याओं के अलावे जहाज में पी एमोदी की सुरक्षा के भी बहुत तकड़े इंतजाम किये जाते हैं। जैसे कि हवाई जहाज के अंदर एक ऐसा रूम बनाये जाता है जिसमें सभी तरह के हतियार मुझूद रहते हैं। और उनके पीछे आ रहे पर उनका हेलिकॉप्टर लेंड करवाना होता है उस जगह पर भी काफी समय पहले ही सुरक्षा के इंतजाम बहुत ही जदा कड़े कर दिये जाते हैं। तो इस सब देखकर ये तो यकीन हो गया है कि चाहे भारत हो या फिर भारत के बाहर। प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी बहुती सादा भोजन पसंद करते हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मताबे कि मोदी नास्ते में पोहा खाना बेहद पसंद करते हैं। इसके अलावा वो खिचडी, कढ़ी, उप्मा, खाकरा, आदी, गुजाती वेंजन पसंद करते हैं। और अधरक वाली चाहे तो जरूर प उप्वास रखते हैं। और अपने इसी उप्वास के दोरान वो केवल नीमू पानी ही पीते हैं। लेकिन इतने सादे भोजन के बावजूद भी ऐसा कहा जाता है कि प्रते दिन 50-60,000 रुपय खर्च हो जाते हैं। और उसके पीछे का कारण ये है कि प्रधानमंत्री के ख प्रक्षा काहरे एक पहलू ध्यान में रखा जाता है। और उनके भोजन में काफी सारे ड्राइफ फ्रूट्स भी डाले जाते हैं। ताकि उनकी सहत अच्छी रहे और उन्हें खाना परोसने से पहले खानी की टेस्टिंग भी की जाती है। और सब कुछ ठीक होने पर ही प इसलिए करते हैं ताकि वो जब चाहे समय देख लें और किसी को इसका पता भी ना चले। कि कभी-कभी ऐसा होता है कि वो किसी जरूरी मिटिंग या सभा को सम्मुदित कर रहे होते हैं और ऐसे में समय देखनी की जरूरत महसूस होती है। लेकिन अगर किसी से बात करते समय बीच में ही टाइम देखा जाए तो उस वक्ति को ऐसा लगेगा कि मैं उसकी बातों से उब रहा हूँ और उसे अच्सा नहीं लगेगा। इसलिए घड़ी को उल्टे तरीके से पहनने पर समय भी दिख जाता है और वहां बैठे लोगों को बुरा भी नहीं लगता है। प्रियास किये जिससे देश की जनता की मन में जीवन के प्रती उत्साह जीवित रहे और प्रेणा दीस बुरे समय से लड़ने की। जहां बड़े-बड़े विक्सित देश भी कोवीड की वैक्सिन बनाने में सफल नहीं हो पा रहे थे वहीं हमारे प्रधानमंत्री मोदी ज प्रधानमंत्री नरेंदर मोदी के बारे में क्या राय है उनकी सबसे खास बात आपको क्या लगती है हमें नीचे कोमेंट करके जरूर बताइएगा बाकी आज के लिए बस इतना है मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ तब तक के लिए खुसरे मस्तरे हैं हस्तरे भगवान क अगरे अब सभी का दिन सुब हो